वाट इस अप गाइज क्या चल रहा है डॉंट से कोरोना का नाम नहीं लेना है पिछला साल बरबाद हो गया था इस साल भी बरबाद नहीं करना है तो यार सिधी सी बात है बहुत दिनों के बाद वीडियो आ रही है इसके लिए बहुत बहुत सौरी लेकिन आज एक अच्छी वीडियो पर बात करते हैं अच्छे टॉपिक बात करते हैं एक्चली मुझे काफी टाइम से एक फोन लेना था जिसका कैमरा तो ऑसम होई साथ के स मतलब गजब है गजब मतलब एकदम कंटा अच्छी बात ना काफी हाड टेस्टिंग होई है काफी अच्छी कैमरे के टेस्टिंग हो गई है तो मैं आपको बताने वालाँ कि दो इतिन महीने के बाद अगर आपने थे 20-25,000 के रेंज में कोई फोन लेना तो वह आप के तो इसी बारे में बात करते हैं, तो वीडियो चूरू करने से पहले, अगर वीडियो पसंद है, तो लाइक करना यार कि ये प्रैक्टिकल लाइफ में कैसा परफॉर्म करता है, इसका कैमरा कैसा है, गरम तो नहीं होता फोन, और अगर गेमिंग वगरा करें, तो इसी बारे में बात करते हैं, सबसे पहले बात करते हैं, फोन की लुक सबसे जादा इंपोर्टेंट होती है, कि जब आप फोन को ख बाकि पूरा ग्लास बैक है, लुक आपको पहली नजर में इसकी पसंद आने वाली है, दो कलर्स इसमें मैं आपको मिलते हैं, एक ब्लैक और एक कुछ ऐसा संसेट टाइप का कलर है, तो मेरे को ब्लैक थोड़ा प्रफेशनल लगा तो तो मैंने ब्लैक लिया, एमोलर स्क्र वीवो की तरफ से या फिकिसी भी कंपनी की तरफ से जिसमें आपको फ्रंट कैमरे में आई आटोफोकस मिलता है, तो ये काफी अच्छी बात बन जाते हैं, एक एक प्राइमरे के लिए, और बहुत होते हैं, 48 मेगा पिक्सल किसी फोन के प्राइमरी कैमरा होते है, 44 मेगा इस फोन का फ्रंट कैमरा है, और काफी लोगों के मन में डाउट होता है कि वीवो का फोन है, तो लैग मारता होगा, इसका यू आई अच्छा नहीं होगा, जैसे वन प्लस एमसंग के यू आई, या फिरियल में में भी अपना यू आई काफी इंप्रूफ कर दिया, तो वी टेस एंड्रोइड में, वीवो ने अपना ओएस, यू आई काफी इंप्रूफ किया है इस फोन से, बाकि पहले के जो फोन आते थे वीवो के, उनका यू आई इतना कुछ खास होता नहीं था, लेकिन इस फोन का यू आई बहुत अच्छा मिलता है आपको, और अभी तो वी कर सकते हो बीना किसी दिक्कत के, हाँ बस मुझे वाइफाइ कॉलिंग का सिस्टम समझ नहीं है क्योंकि वाइफाइ कॉलिंग मैंने अब तक अक्टिवेट तो करी है, लेकिन मुझे यूज करनी नहीं आई कि कैसे यूज करते हैं, इसमें भी ऑप्शन नहीं मिला, दिकत मर्जी मैं अपने फोन को साइलेंट ही करता हूँ, मैंने क्यों पकड़ा हात में, बाकी मुझे कुछ ऐसा इशू नहीं आया, साउंड के ओट में, मैं गाने सुनता हूँ, वो भी एर फोन के थुरू सुनता हूँ, कुछ वीडियो बगर आगर देखता हूँ, तो वो भी मै मैं यह फोन के थुरू देखता हूँ, मुझे कुछ साउंड में ऐसा कुछ दिखता हूँ, हाँ, वो बात आगरी है कि इसकी आउटपूर थोड़ी कम है, लेकिन चलता है, मेरे लिए चलता है, मेरे लिए चलता है, अब बात करते हैं में, जिसके लिए मैंने फोन को पर्च अब लिए यह यह इन चलता है, में एक दिन के लिए इसको यूज रहे लेनी से पहले, तो अच्छा मुझे लगा था, इसका यूआई मिर को काफी पसंद रहा था, मैंने एक गेम भी इसमें कहल ली ती, और मैंने शिफ्ट किया इसको अपने कैमरा पे, इसमें तो इसमें स फ्लैक्शिप लेवल की परफॉर्मेस देने वाला है काफी लोगों ने भी बोला था कि इस फोन का कैमरा इस प्राइज रेंज में साङ। होता है जो काफी यूनिक बात होती है एक आपका प्रैक्टिकल थिंग होती है वहीं फूरी कर देते हैं यह जिसका कोई भी उस्नी होता है और तुसरी अपाइसा कर देना चाहिए वाइपका मैं एंगल में जो आपका मैंक्रो कैमरा जो आपका वेडीयेवल लेंस को वेस्ट होता है पूरा वेस्ट इतने टाइम से मैंने इतनी सारी फोटो इतनी सारी वीडियो मैंने इस फोन से कैप्चर करी है यार मज़ा जाता है और हाँ अभी रिसेंटली मैंने एक रील बनाई थी इसका मैं आपको लिंक दे दूँगा अगर आपने नहीं देखिए उस र फोन है यह आपने कैसे वोटो लिए काफी वाइरल होगी ती आदिंग मेरी फर्स्ट वीडियो में वाइरल हो गई है जहां मुझे थोड़ी सी कम ही लगी वो यह है कि इसमें आपको video में manual mode को option नहीं मिलता जैसे realme 7 pro में 8 pro में मिलता है आपको video mode में manual mode मिल जाता है कि आप अपर्चर वगरा आपने आप शाटिट सेट कर सकते हो इसमें ऐसा नहीं है I think वो software update के through मिल सकता है किसी भी phone में और इस phone में भी मिल जाए तो बहुत बढ़िया बात होगी और अभी दो तिन दिन बाद वीवो का V21 लाँच होने वाला है इसका successor जो 5G होगा जिसमें OIS मिलता है तो वो और ये हैं दोनों phone लेकिन वो 5G और उसमें आपको OIS मिलेगा बाकि चीजे से वो फोन भी बहुत तगड़ा होने वाला है और ये फोन भी बहुत तगड़ा है वीवो की तरफ से और मैं वीवो को मानता हूं कि यार वीवो ने काफी अच्छा काम किया है जब से V20, V20 Pro और V21 लाँच हो है जब से उसकी X50 series लाँच हो है जिसमें आपका gimbal camera मिलता है वहां से मैं इनोवेशन पर बहुत काम किया है अगर मैं बात करों की इसमें आपको दस में से मैं कितने number दोंगा इस फोन को तो camera के मामले में 10 में से 9 या 9.5 भी दे सकता हूं software के मामले में 10 में से 8 या 8.5 दूंगा और screen के मामले में 10 में से 9 दूंगा क्योंकि इसकी screen भी अच्छ प्रेटिकल है और वीवो का फोन है तो फिल्टर्स दुनिया भर भर के यार इतने ज्यादा फिल्टर कहां से लेकर आते हैं वीवो की कंपनी में समझ नहीं आता लेकिन अच्छे है ठीक है अब प्रेक्टिकल चीज़ों के बारे में बात करता है यह फोन आपको लेना चाहिए की नहीं लेना चाहिए देखो यार रियल्मी 7 प्रो या शौमी का रेड्मी नो 10 प्रो मैक्स आपको पता ही शौमी में यू आई का बग्स आता रहता है दो तिन बाद अब यू आई में ही बग है उनका एक फीचर है उन्होंने फीचर दे रखाई है रियल्मी का फोन ठीक ह यू लेकिन रिपिटी ट्रैक पर चल रहे है कि आपका स्नैपड्राइगर से 20 जी ही देजा रहे है बारब पर प्लास्टिक बैग देजा रहे है फोन उले में हुए ठीक है चलो को वारत दिले कि रियल्मी भी तोड़ा सा और डब्ब और का है रियल्मी का डब्ब यार इतन यार वो वाला डबबा और ये वाला डबबे में तो कंप्री वायर इस वारे में थोड़ा सोच नहीं जाए अगर मैं रियलमी का फोन ले भी लेता तो मेरे घर वाले बोलते वाई लेकिन अपडेट भी इसमें आपको रेगूलर मिलने वाले हैं महिने में एक दो बार अपडेट मिल जाती है तो मेरे साब से कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो इस वीडियो में नेक्स वीडियो जो आएगी उसमें इस फोन की कैमरे की कुछ प्रैक्टिकल चीजह तो इतना थायरीज वाली वीडियो में अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करना सब्सक्राइब करना इस चानल को और आप से नेक्स वीडियो मिलते हैं तब तक लिए बाए बाए